कमलनात ये सवाल निरंतर चलता आ रहा है पीते देड़ महिने से जी प्रकार की हल्चल और लेकिन दिल्ली में जो आप हल्चल का होट स्पॉट देख रहे हैं से लेकर लगातार जानकारी हैं सुत्रों के वाले से एक और बड़ी जानकारी सामने आती हुई कॉंग्रेस के निता कमलात कुमनाने का प्रयास किया एक तरफ चुकि खबरे लगा था चल रहे हैं कि कमलात बीज़पी के होने वाले हैं तो दूसरी तरफ से पार्टी ये भी प्रयास कर रहे हैं कि अगर इन खबरों में सच्चाई है तो दामिज कंट्रोल तो कम से कम किया जाए कमलाथ को मनाने की कोशिश शुरू हुई है राहूल गांधी ने कमलाथ और नकुलाथ से फोन पर बाचीत की है राहूल गांधी ने कहा है कि आपका पार्टी से बहुत पुराना रिष्टा है आपने पार्टी और देश के लिए सब कुछ किया है पार्टी ने हमेशा आपका सम्मान किया आगे भी करती रहेगी ये शब्द रहे हैं राहूल गांधी के अब सीधे तोर पर आप कह सकते हैं क कमलाथ पहुचने वाले हैं भारते जंता पार्टी के दावन के साथ लेकिन दूसरी तरफ कौंग में से प्रयास करती हुई कि आखरी कोशिशे जरूर की जाएं अपने इस तरफ पर भी सहिए कि शिवम प्रताप सिंग हमारे साथ लाइफ जूरें कम रुकर लेते हैं शिवम राहूल गांधी से सीधे बात चीत हुई है अब तो ये तैह ही माने की पहुच रहे हैं कमलाथ बीजेपी में देखे जब से लगातार ये बाते हो रही थे कमलाथ बीजेपी जौइन कर सकते हैं तब से लगातार ये सवाल उठ रहे थे कि आखिर क्यों अभी तक कॉंग्रेस निज़त ने एक बार भी कमलाथ से संपक नहीं साधा है क्या वज़ह है कि पार्टी लीडर्सिप कमलाथ को म अगे बी करती रहेगी सबसे बड़ी वात ये राहूल गांदी ने ये भी कहा कि आपने ना सिर्फ पार्टी के लिए बलकि देश के लिए बहुत कुछ किया है ऐसे में उम्र के इस पड़ाओं पर अगर आप पार्टी छोड़ते हैं तो ये ना सिर्फ आपके लिए बलकि निश्यत तोर पर काल करताओं काई मनोबल डाउन करें यही एक बज़े है कि उनको समझाया बुजाया गया है लगातार ये अटकले चल रही थे आखित क्यों पार्टी लिडर्शिप कमलनाथ से बातचीत नहीं कर रही है लेकिन अब न्यूजे टीम के पास उच्छी सूत् पर कमलनाथ जाते हैं अगर कमलनाथ नकुलना जा रहे हैं तो अपनी साथ तमाम विधाया को कुले कर पहुंचेंगे अभी देखने वाली बात के इस फोन पर हुई बातचीत का कोई असर कमलनाथ पर क्या पढ़ता है बहुत शुक्रिया आपका यह ज़ानकारी साजा करने क लिए तो कमलात का बीजेपी में शामिल होना लगभकता है आप समझेए प्रधान मंत्री से मुलाकात वो कर सकते हैं अमिट्षासे भी उनकी मुलाकात हो सकती है और शिंखला बहुत लंबी है 15 विधायक आठ पूर्व विधायक शामिल हो सकते हैं दो महापौर के भी नाम शा कॉंग्रिस में रहूंगा शब्द उनके ये हैं कि अभी तक बीजेपी से बात नहीं हुई है हो सकता है कि आगे इसे लेकर जरूर वो डिक्लेर करें कि पहले बताना नहीं चाहता था लेकिन अब भारतिय जनता पार्टी में शामिल होने की तैयारी बहुत पुक्ता नजर आती हुई इसलिए लगभगता है कि कवलात नकुलात और पार्टी के कुछ विधायक भारतिय जनता पार्टी के होने वाले है तो ये तस्फीरे निरंतर आपकी जीवी स्ट्रींच पर बाचीत करने के लिए तयार नहीं कमलात मेडिया से प्रयास बहुत किये गए कि उनसे बाचीत की जासे के समझे जासरी खेस ती लेकिन अभी कुछ भी कहने से बचते नजर आए तो एक तरफ ये खबरे हैं दूसरी तरफ कॉंग्रेस में कमलात के में के नेताओं की नाराजिकी भी है कमलात के बेहत करीबी नेता माने जाने वाले दीपक सक्सेना ने कुलकर कहा कि जिस तरह से कमलात को उनके पद से हटाए गया सोनिया गांदी से बाचीत होने के बाद भी उन्हें राजसभान नहीं भेजा गया इससे कमलात के समर्थकों को काफी ठेस पहुंची और उसके बाद निशकर्ष पर आप ये खबरे देखते हैं कमलात जी क्यों भेख्षा चुनाओं को टाइम सिकनी जा रही है कभी किसी ने सोचा नहीं तक भूपेज बगिल चुनाओं हार जाएंगे कल्पना भी नहीं कर सकते थे चाहे राहूल जी की बात हो ये कॉंग्रेस पार्टी की हो ये पबलिक की बात हो तो बात ताती ही 36 गड़ों मदप्रदेश की 36 गड़ों हम चुनाओं हारे के बबल चुनाओं हो ये लेकिन कमलना जी कोई न करा क्यों कर जा रहा है मदप्रदेश भी आरा उसमें सारा दोस्कमलना जी की ओपर देखे कमलना जी को जिस जंक सपट से हटाया गया और रचस्वन में सोनी है जिसे बात होने के बाद वग्चित किया गया इससे लोगों को ठिस लगी हुई और वारा नसी पहुंची कॉंग्रिस के दिगज निता जैराम रमेश ने कमलाथ की सवाल पर कन्नी काट ली जब उनसे कमलाथ की नाराजगी पर सवाल पूछे गए तो कहा कि वो विश्वनाथ क कि बात करने आएं कमलाथ की नहीं सुनी के कमलाथ जी भारती जिंता पार्टी से बात चीते हैं यहां सिर्फ मैं सिर्फ काशी विश्वनाथ की बात करता हूं कमलाथ की नहीं क्या कमलनाथ जी भार्ती जिन्ता पार्टी से बात चीता है? नहीं, मैं यहां सिर्फ काशी विश्वनाथ की बात करता हूँ, कमलनाथ की नहीं यह व्यक्ति ऐसे नहीं है कि दबाव में आ जाएं, सुनिए उनकी तरफ से क्या कुछ कहा गया है। चर्चा हुई है, लगातार चर्चा उनसे हो रही है, हमारे कॉंग्रिस के नित्पत के भी उनसे चर्चा हो रही है, और कमलनाथ जी जैसा व्यक्ति, जिन्होंने की शुरुवात कॉंग्रिस से की, और जिन्हें हम सब इंद्रा जी का तीसरा सुपुत्र मानते थे, और उन्होंने हमेशा कॉंग्रिस का साथ दिया है, कॉंग्रिस के स्तंब रहे हैं, कौन सा पदोने नहीं मिला। तो दिली से एगली बड़ी जानकारी, कमलनाथ को लेकर बयान बाजियां लगाता चल रहे हैं, मध्य प्रतेश के मत्री कैलाश विजवर्गे की तरफ से भी एक प्रतिक्रिया बीजपी में आने के अटकलों पर कहा कि जहां आग होते हैं, वहीं सिध्धुआ उत्ता है, E.D. से डराय जाने के आरोपो पर दिखविजय पर भी पलटवार क्या ऐसा है, तो सिफ कमलनाथ कोई डर क्यूं है, इस सवाल पूछा है. जिस तरह से डिख्विजय सिंगा कहाना है, E.D. का डर जो है, वो नेताओं पर दिखा जारे है, कॉंग्रेस नेताओं पर. नहीं तो कमलनाथ डर रहे और वो के ने डर रहे का रिशा है, तो E.D. का डर नहीं, उनके नेता के प्रती कारिकरतों को विश्वास खतम हो गया, इसलिए भारती जनताओं पार्टी में लोग आ रहे हैं और मोदीजी के प्रती नोग का विश्वास है. सर, अगर हम बात करें सर, अगर कमलनाथ और पार्टी में आते हैं तो सर, उनका स्वागत करेंगे सर, अब देखिए अभी इस पे कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी, पर यदि कहीं धुआ निकल रहा है तो समझ लीजे कुछ तो कुछ तो आग होगी है नेची.